हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और बहुत मज़े में होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और बच्चे भी अच्छे हैं। पहले तो आप सभी को बहुत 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 धन्यवाद, क्योंकि आप लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं, इतना प्यार दे रहे हैं और इतने प्यारे प्यारे कमेंट लिख के देते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत बहुत अच्छा लगता है। और आप लोगों में से बहुत सारे लोग मुझसे रिक्वेस्टेड वीडियो मांग रहे हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे थोड़ा सा माफ़ करना, क्योंकि अभी वीडियो बनाने के लिए ना थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम होती है। क्योंकि पता है क्या है, कल क्या हुआ, मैंने आप लोगों के लिए एक रेसिपी वीडियो बनाया, तो मतलब उस रेसिपी वीडियो में पता है क्या, मैं चुप चुप के वीडियो बनाती हूँ, ठीक है ना, तो चुप चुप के वीडियो बनाती हूँ। अब उस टाइम पे मेरी सासू माँ घर में थी, उनको नहीं पता कि मैं वीडियो बनाती हूँ, तो मैं वीडियो भी बना रही थी और अपनी रेसिपी भी बना रही थी। तो कभी मैं वीडियो बना लूँ, कभी रेसिपी बना लूँ, अब आवाज़ भी नहीं जानी चाहिए। तो पता है क्या हुआ, <laughs> वो वीडियो बनाने के चक्कर में मैंने जो रेसिपी बनाई थी ना, वो थोड़ी सी जल गई। तो यार <laughs> मेरी सासू माँ कह रही कि ये क्या है, पिछली बार तो तुमने बहुत अच्छे बनाए थे और अब की बार तुमने ये क्या कर दिया। तो मैंने अब मतलब मैंने मैं बड़ा वो हो जाती हूँ, क्योंकि ना आ, या तो मैं जो भी रेसिपी की वीडियो बना रही हूँ, अब आ, एक हाथ से फिर वीडियो बनाओ, फिर रे, रेसिपी बनाओ, भी वीडियो बनाओ, रेसिपी बनाओ, मतलब थोड़ा सा ना कंफ्यूजन सी हो जाती है मेरे को। तो पर कोई नहीं, मैं एडजस्ट कर रही हूँ धीरे धीरे। जब मुझे इन सब चीज़ों की आदत हो जाएगी ना, तब इतना प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि दीदी स्टिचिंग की वीडियो बनाओ, तो स्टिचिंग की वीडियो में भी यही प्रॉब्लम है। अब मैं निशान लगाऊँ कि या वीडियो बनाऊँ, निशान लगाऊँ या वीडियो बनाऊँ। तो मैंने अभी तक है ना ट्राईपॉड नहीं ख़रीदा है। मेन बात तो ये है कि मैंने अभी ट्राईपॉड नहीं ख़रीदा, और मैंने अपने मन में ये सोचा था कि जब तक मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर नहीं हो जाएंगे ना, तब तक मैं ट्राईपॉड ख़रीदूँगी भी नहीं। क्योंकि यार मतलब मेन चीज़ ये है, देखो यार कुछ अर्निंग है नहीं और मैं किसी चीज़ में पैसे वेस्ट कर दूँ और फिर वो पैसे मेरे बहुत ज़्यादा काम आ जाते हैं, तो इस वजह से ना मैं फालतू पैसे वेस्ट नहीं करती हूँ। तो मैंने सोचा कि मैंने अभी ट्राईपॉड नहीं ख़रीदूँगी, पर आप लोग मुझे बहुत सारी रिक्वेस्टेड वीडियो कर रहे हैं तो, और फिर मैं बेटी से वीडियो बनवाती हूँ तो पता है क्या होता है कि वो भी ना बच्चा है, बच्चा थोड़ा सा बोर हो जाता है इन सब चीज़ों से, आप समझ सकते हो, बच्चे इन सब चीज़ों से थोड़ा सा बोर हो जाते हैं। कभी कभी मैं उससे वीडियो बनाने के लिए बोलती भी हूँ ना, तो मम्मी मैं नहीं बना रही, मम्मी मैं नहीं बना रही, तो इस वजह से ना मैं उससे बोलती हूँ अब मैं निशान लगा रही हूँ, तो मैं मतलब फ़ोन को किस तरीके से कहाँ ऐसा रखूँ फिर आपको समझ में नहीं, मैं इस तरीके से वीडियो बनाना चाहती हूँ ताकि आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आए। पर अभी ऐसा कोई वो नहीं है, लेकिन मैं फिर भी कोशिश किस दिन अपनी बेटी को पटाती हूँ थोड़ा सा, फिर उसके बाद मैं आपके लिए एक आध वीडियो तो मैं आप लोगों के लिए डाल ही दूँगी सिलाई की। और जब तक मेरा ट्राईपॉड नहीं आता तब तक थोड़ा सा आप मैनेज कर लेना अपनी दीदी के साथ, जैसी भी मैं वीडियो बना रही हूँ।
और वैसे आप लोग मुझे मेरी गलतियों के बारे में बताते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है कि दीदी आप इस तरीके से वीडियो बनाया करो, आप ये ऐप यूज़ करो, आप ये करो। तो thank you आप लोगों को बहुत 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 thank you. और सच्ची में मेरे बहुत प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं। हाँ मैं उनका नाम नहीं ले पाती हूँ। आज मेरे पास एक दिलीप सिंह नाम से आईडी है तो उनके बेटे का छब्बीस तारीख को जन्मदिन है तो उन्होंने बोला था, दीदी आप प्लीज़ अपने ब्लॉग में मेरे बेटे का नाम लेना। तो बेटा दक्ष, हैप्पी बर्थडे और आप जियो हज़ारों साल और आप एक बहुत अच्छे इंसान बनो, अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करो, आप बहुत पढ़ो लिखो और मेरी बेस्ट विशेज़ हमेशा आपके साथ रहेंगी और काश आप मेरे पास होते तो मैं आपके लिए गिफ्ट भी लेती। तो अभी तो मैं आपको कोई गिफ्ट नहीं दे सकती हूँ तो बस मैं अब आपको अपना आ, प्यार आशीर्वाद जो भी है मैं बस वही दे सकती हूँ। तो आप आ, फिर से दोबारा से हैप्पी बर्थडे बेटा। और और तो मैं बहुत लोगों की सोचती हूँ कि नाम लूँ, बहुत सारे लोग बहुत प्यारे प्यारे मेरे सब्सक्राइबर हैं, मन तो करता है कि मैं उन लोगों का नाम लूँ। और मैं आज आप लोगों के साथ है ना एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, पर उसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, बस वही है ना कि कैमरे वाला हाल हो गया तो प्लीज़ आप लोग ज़रा थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और प्लीज़ जो लोग मेरे चैनल पर नए जुड़ रहे हो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ना, मेरी फैमिली को जल्दी से बहुत बड़ा कर दो। और मेरे बच्चे भी बहुत खुश होते हैं आप लोगों के कमेंट पढ़ के कभी कभी वो लोग मेरा फ़ोन ले लेते हैं तो वो मुझे बताते हैं कि मम्मी देखो कितना प्यारा कमेंट आया, मम्मी देखना क्या लिखा हुआ है, मम्मी देखना। तो मुझे बड़ी खुशी होती है, बच्चे पढ़ते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो please like comment and share ज़रूर कर देना। Bye bye.
Hello everyone तो मैंने जैसे कि आपको बताया कि मैं आप लोगों के साथ एक रेसिपी शेयर करने वाली थी तो यहाँ मैं बना रही हूँ रसगुल्ले। और रसगुल्ले के लिए चाशनी बनाना है तो ये मेरे पास रखे हुए थे दिवाली के खिलौने। तो दिवाली के खिलौने बहुत सारे रखे हुए तो मैंने कहा इनका क्या करूँ तो मैंने सोचा इनकी चाशनी बना लेती हूँ। तो यहाँ हमारी चाशनी बन रही है और यहाँ मैंने अपना खोया निकाल लिया। तो ये खोया तो नहीं है, ये धाप है। तो धाप से जो रसगुल्ले होते हैं वो बहुत ही अच्छे बनते हैं, क्योंकि खोया थोड़ा अलग हो जाता है और धाप होती है वो दानेदार होती है। तो इसमें मैंने मिला ली है कम से कम पाँच चम्मच, पाँच छः चम्मच मैंने इसमें मैदा मिला लिया है, क्योंकि जो हमारी धाप थी वो थोड़ा ढाई सौ ग्राम ही थी, तो इस वजह से मैंने इसमें पाँच छः चम्मच मैदा मिला ली है। तो मैं मैदा को और धाप को अच्छी तरीके से हाथों से मिला लूँगी। जैसे कि हम लोग, आप लोगों ने कभी देखा होगा कि हम लोग मक्के का आटा होता है और बाजरे का आटा होता है, तो हम उसको अच्छी तरीके से मिक्स करके हाथों से हथेली से मल के उसकी रोटियाँ बनाते हैं। तो उसी तरीके से हम, हमको ना उसी तरीके से हमको ना इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, मैदा को और धाप को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो मैं यहाँ पे मिक्स ही कर रही थी तो एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ रखा था तो आप लोगों को दिख नहीं हो रहा होगा। तो मैं कह नहीं रही हूँ कि मेरे को थोड़ा सा दिक्कत हो जा रही है। तो यहाँ मैंने अपना डो अच्छी तरीके से तैयार कर लिया था। तो आप देख रहे होंगे ये डो तैयार हो गया है मेरा। तो मेरी गोलियाँ जो रसगुल्ले की जो गोलियाँ होती हैं वो बिल्कुल अच्छी बन रही थी। तो देखिए यहाँ ये बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार हो गया है। अब वो आप लोग गोलियाँ बना के देख लीजिए कि आपकी गोलियाँ ठीक ठाक बन रही हैं तो आपका डो तैयार है। और यहाँ मैंने डाल लिया था कढ़ाई में देसी घी, क्योंकि आप रिफाइंड भी डाल सकते हैं, आप वो जो डालडा घी होता है वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाल लिया था देसी घी और यहाँ हमारी चाशनी उबल रही थी। तो अब यहाँ मैंने देखो गोलियाँ बनाई हैं तो ये गोलियाँ मेरी बहुत अच्छी बन चुकी हैं, बहुत अच्छी बन रही थी गोलियाँ और ये अच्छी तरीके से बन रही थी। आप इसको बना के देख लें, अगर आपके हाथ में ज़्यादा चिपक रही है तो आप इसमें हल्का हल्का मैदा भी लगा सकते हैं। मैदा लगाने के बाद आप इसकी सारी गोल गोल गोलियाँ बना लें और प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा वो करना, क्योंकि <laughs> मैं कैमरा भी पकड़ रही थी और मैंने बेटी से बोला था तो बच्चे फिर मैंने आप, आपको पहले भी बताया बच्चे मनमौजी होते हैं, तो आपको मैं दिखा रही हूँ कि गोलियाँ हमारी एकदम अच्छी सी बनी है। तो ये हमारे लड्डू, मैंने चार पांच लड्डू तैयार कर लिए थे, क्योंकि कढ़ाई में हम एक बार में सिर्फ चार या पाँच ही गोलियाँ डालेंगे, जिससे कि हमारी जो गोलियाँ हैं वो अच्छी तरीके से बन जाए। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में ये अपने रसगुल्ले डाल दिए हैं और हम इस कढ़ाई को ना, हम इसमें कलछली नहीं लगाएंगे, मतलब जो हमारी कलछी होती है ना उसको नहीं हम लगाएंगे। तो यहाँ मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि मेरे रसगुल्ले थोड़े से डार्क हो गए थे, तो मेरी सासू माँ मुझे डांट रही थी। तो ये हल्के फुल्के वीडियो बनाने के चक्कर में ये हल्के फुल्के डार्क हो गए हैं, बाकी तो बहुत अच्छे बने थे। और यहाँ मेरे एक बार के सिक चुके थे, मैं इन्हें दोबारा सेक रही थी। तो एक बार में आप चार ही रसगुल्ले, मतलब जो भी इनकी गोलियाँ हैं, एक बार में आप चार ही डालना और इस कढ़ाई के किनोर को पकड़ के, मतलब कढ़ाई को पकड़ के आप एकदम से ना इसको झबिए से मत करना, जैसे कि मैं कढ़ाई से पकड़ के इनको तल रही हूँ, तो इस तरीके से आप तलना तो आपके जो रसगुल्ले हैं ना बहुत अच्छे बनेंगे, बहुत अच्छे बनेंगे। बस मेरे फर्स्ट टाइम के जो रसगुल्ले हैं वो थोड़े से डार्क हो गए हैं, बाकी बने अच्छे हैं। और जैसे डा ज़्यादा डार्क वाले रसगुल्ले होते हैं, ये उसी तरीके से आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है। और यहाँ हमारी चाशनी भी तैयार हो चुकी थी, हो चुकी थी। बाकी आप चाशनी को चेक करने के लिए ऐसा कर सकते हैं कि आप एक कटोरी में पानी लेके और उस चाशनी, उसे थो, उसमें थोड़ी सी चाशनी डाल के देखिए। देखिए मेरी चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी हो चुकी है और ये हमारी खिलौनों की चाशनी है। तो प्लीज़ आप लोग अपनी दिवाली के खिलौने बिल्कुल मत फेंकना। वैसे तो मैं पहले चाय में यूज़ कर लेती थी, मैंने सोचा चलो इसकी चाशनी बना ली जाए। और ये सब चीज़ें मैंने सीखी हैं अपनी सासू माँ से। कहते हैं बड़े बूढ़ों से कुछ चीज़ें सीखनी चाहिए, तो मैंने कुछ चीज़ों की बचत करना अपनी सासू माँ से भी सीखा है। और यहाँ मैंने अपनी खिलौनों की चाशनी बना ली थी, तो उसमें थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा कूड़ा वूड़ा भी हो जाता है, तो मैं इसे यहाँ पे छलनी से अच्छी तरीके से छान लूँगी। मैंने एक बार नहीं, इसको दो तीन बार छान लिया था, तो हमारी चाशनी एकदम अच्छी और एकदम परफेक्ट वाली चाशनी बनी थी ये।
तो ये मेरी चाशनी मैंने इसको हमने छान लिया और चाशनी अभी हमारी गर्म है। तो मैं अपने रसगुल्ले भी आ, मेरे रसगुल्ले भी रेडी हो चुके थे और यहाँ मैं एक एक करके हल्की सी गुनगुनी चाशनी होती है तो उसमें हम अपने रसगुल्ले डालेंगे। तो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे रसगुल्ले मेरे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने थे, एकदम सॉफ्ट स्पंची रसगुल्ले बने थे मेरे। और अगर बाई चांस आपको स्पंज वाले रसगुल्ले नहीं बनते हैं तो मेरे को तो वाइट वाले रसगुल्ले भी बनाने आते हैं। तो आप इस रसगुल्ले के अंदर एक इलायची होती है या फिर आप मिश्री होती है तो मैंने तो इनके अंदर मिश्री डाल दी थी, किसी में मिश्री डाल दी थी, किसी में नहीं डाली थी। तो आप लोग देख रहे देख रहे होंगे कि मेरे जो कुछ रसगुल्ले हैं वो थोड़े डार्क हो गए हैं। और यहाँ मैंने डाल दिया है थोड़ा सा इलायची पाउडर पीस के, जिससे कि ना रसगुल्ले में बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। मतलब ऐसे लगते हैं जैसे बाज़ार जैसे, बाज़ार के तो थोड़े से तो भी टाइट होते हैं, लेकिन जो घर वाले रसगुल्ले होते हैं वो सॉफ्ट सॉफ्ट और बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे। प्लीज़ आप लोगों को अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर ट्राई करना, ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि जो घर के रसगुल्ले होते हैं वो सच्ची में बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत ज़्यादा। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। Bye bye.